आज के वीडियो में हम देखेंगे कि आप अपने फोन में hacking OS कैसे डाल सकते हो तो बेसिकली एक OS नहीं एक एप है तो इसके लिए आपको एक AppDroid नाम की आप डाउलोड करने होगी Chrome से जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा वहां से आप इसे डाउलोड कर लेना है और आपको इसको install कर लेना जैसे आपकी इप इंस्टोल हो जाएगी इसके बाद अपने को क्या करना होगा कि यह थोड़ा सा टाइम लेती है उपन होने में तो थोड़ा सको टाइम देना है जैसे ही इंस्टोल होगी अपने को यहां पर सर्च वाले option पर जाके यहां पर termax search करना है उसके बाद यहां पर एक termax terminal emulator with package दिखा रहा है अपने को यही चाहिए और इसे install कर लेना इस पर tap करके तो मैंने पहले से install कर रखा था तो इसको मैं open कर लेता हूँ तो open करने के बाद यह आपकी app install हो गई इससे आप basic hacking कर सकते हो और उसके बाद यह आज की bonus trick जो काली में मैंने दिखाई थी वो सेम इसी में इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना package install sl करके enter दबा देना है यह थोड़ा उसा time लेगा installation में एक से देड़ मिनट तक उसके बाद आपको वापिस से sl लिखके फिर center कर देना है और यह आपका theme स्टार्ट हुआ